मोदी सरकार ने तीन महीने पहले घोषणा की थी कि शीघ्र ही देश के कोने कोने में सस्ती टेस्टिंग किट उपलब्ध करवा दी जाएगी, लेकिन तीन माह बीत जाने पर भी सस्ती टेस्टिंग किट का कहीं नामो निशान नहीं है, जिसके चलते देश में कोरोना टेस्ट करने की रफ्तार वही है जो तीन माह पहले थी। कांग्रेस प्रवक्ता दीपक शर्मा ने कहा कि ऐसा प्रतीत होता है कि देश मेडिकल माफिया की गिरफ्त में है। सरकार इसके चंगुल में फंस चुकी है। मार्केट में घटिया किस्म के मास्क और सैनिटाइजर जनता को महंगे दामों पर बेचे जा रहे हैं। सरकार का कोई नियंत्रण नजर नहीं आ रहा है। ऐसे आभास होता है कि मेडिकल माफिया को मोदी सरकार की मौन सहमति प्राप्त है। दीपक शर्मा ने कहा कि तीन माह में होना तो ये चाहिए था कि देश के हर उपमंडल तक सस्ती टेस्टिंग किट उपलब्ध करवा दी जाती, लेकिन जिस धीमी रफ्तार में टेस्टिंग का काम चल रहा है उससे ये बात साफ है कि कोरोना महामारी के दौर को लंबा खींचने का प्लान मेडिकल माफिया ने बना रखा है। ये सरासर देश के साथ धोखा है। पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।